नमस्कार सभी को, आज हम एक नया पाठ पढ़ने जा रहे हैं, माला की चांदी की पायल, कक्षा दो, तीसरा पाठ। हुश, माला बिल्ली को डराती। देखो यह लड़की है, इसका नाम माला है, उसने बिल्ली को डरा दिया। हे, वह अपनी नानी को डराती। देखो उसने नानी को भी डरा दिया। धप, वह अपने छोटे भाई को डराती। देखो उसने अपने छोटे भाई को भी डरा दिया। भऊ, वह डाकिए को डराती, उसने डाकिए को भी डरा दिया। आगे कहानी पढ़ते हैं। एक दिन माला की माँ ने उसे एक छोटी सी डिब्बी दी। माला की जो माँ थी उन्होंने एक छोटी सी डिब्बी दी। माला ये तुम्हारे लिए है, वे बोली। वो बोली कि माला ये तुम्हारे लिए है। माला ने जल्दी से डिब्बी खोली जिसमें उसे मिली नीले कागज में लिपटी प्यारी सी चांदी की पायल। उसमें क्या था बच्चों? उसमें एक नीला रंग का कागज था जिसके अंदर चांदी की पायल थी। उन्हें पहनकर वह पूरे घर में घूमने लगी। वो उसको पहनती और पूरे घर में घूम रही थी। छिक छिक छम, छोटे छोटे घुंघरू झनकते। उस पायल में जो घुंघरू थे वो छनकते। छिक छिक छम, अब माला जहाँ भी जाती सब जान जाते। अब माला कहीं भी जाती तो सबको पता चल जाता कि देखो माला आ रही है। और वो पहले क्या करती थी, सबको चुपके से डरा देती थी, लेकिन अब वो ऐसा कर ही नहीं सकती। छिक छिक छम, माला की हुश से पहले बिल्ली कूद गई। इससे पहले कि माला बिल्ली को डराती, उसकी पायल ने बिल्ली को पहले ही बता दिया और वहां से वो कूद गई। छिक छिक छम, माला की हे से पहले नानी पलट गई। इससे पहले वो नानी को डराती, नानी पहले ही पलट गई क्योंकि नानी ने उसके पैरों की पायल की आवाज़ सुन ली। चिक चिक चम, माला की धप से पहले छोटा भाई बाहर भाग गया। इससे पहले कि माला उसे डराती, उसका भाई पहले ही भाग गया। चिक चिक चम, माला की भऊ से पहले डाकिया निकल गया। इससे पहले कि वो डाकिया को डराती, पहले ही डाकिया वहां से चला गया। छिक छिक छम, अब माला किसी को डरा नहीं पाती। तो ऐसे में माला ने क्या किया, उसे अपनी चांदी की पायल उतार दी। तो उसने क्या किया, अपनी चांदी की पायल उतार दी। ये किसने लिखी है ये कहानी? एनी बेसेंट ने। धन्यवाद।